हेलो गाइस, हाव आ यू, उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होगे गाइस जैसा कि आप जानते हैं कि हम इंगलिश बोलते टाइम बहुत सारी चीजों का यूज करते हैं उन में से इंट्रोडक्शन होता है जो मैं आपको पहले वीडियो में बता चुका हूँ ऐसे ही एक जरूरी टोपिक होता है हमारा डेली रूटीन आप सुभा से लेकर सोने तक के टाइम तक आप क्या करते हैं आपकी पूरे दिन चरिया क्या है आप पूरा दिन कैसे बिताते हैं आपने क्या क्या किया हम वो सारी चीजे वन बाइवन बताते हैं अपने डेली रूटीन में तो गाइस डेली रूटीन का मतलब होता है दिन चरिया आपके दिन चरिया कैसी होती है आप क्या करते हैं तो आए गाइस हम इसी के बारे में बात करते हैं देखते हैं यह डेली रू बिताने का जो schedule होता है, वो अलग होता है, मेरा अलग होता है, आपका भी अलग होगा, ऐसे ही जो मैं ये लेकर आया हूँ, daily routine, ज़रूरी नहीं है, आपके fit बैठें, लेकिन ये एक overview है, ये एक तरह से हम कह सकते हैं, ये एक copy है, जिसको आप अपने time के हिसाब से set कर सकते हैं तो आईए देखते हैं, यहाँ पर आप देख रहे हैं, daily routine, अब इसमें हम देखते हैं, हम one by one कैसे कैसे करते हैं, ये basically बच्चों के लिए हैं, जो schools जाते हैं, उन बच्चों के लिए हैं, और इसको जो बड़े हैं, जो अपने इसको live में use करना चाहते हैं, वो भी इसमें जैसे, I wake up early in the morning, मैं सुभा उठता हूँ, wake up का मतलब होता है, जागना, मैं सुभा जागता हूँ, जल्दी in the morning, सुभा के समय में, at around लगभग 5.30 a.m, लगभग 5.30 बजे मैं उठता हूँ, 5.30 मिनिट पर मैं उठता हूँ, ये जागता हूँ, I get myself ready for the school, मैं अपने आपको स्कूल के लिए तैयार करता हूँ, मतलब मैं स्कूल के लिए तैयार होता हूँ, get myself ready, तो get ready मतलब होता है, तैयार होना, जब आप तैयार होते हैं, तब आप य्ज करते है, get ready for the school, my school bus picks me up, मेरे स्कूल की bus, मुझे लेती है, पिक्स में तो पिकप का मतलब होता है कहीं से रिसीव करता है जब गाड़ी आपको उठाती है आपको लेती है तब वहाँ पर हम यूज करेंगे तो माई स्कूल बस पिक्स में आप एट दा बस स्टोब बस स्टोब से मुझे लेती है मैं स्कूल में पढ़ाई करता हूँ आपने पूरे ध्यान से मैं अटेंशन होकर अपने टीचर्स के साथ कहने का मतलब यह है कि I study in the school में पढ़ाई करता हूँ with the greatest concentration, महान ध्यान के साथ, अपने बड़े से ध्यान के साथ, अपने अच्छे ध्यान से और अटेंशन और पूरे साफधानी से towards my teacher, अपने teacher के प्रती lectures में, जो teachers के lectures होते हैं और में बहुत ध्यान से अपना पूरा focus पढ़ाई पर करता हूँ I try my level best, मैं अपना भरसक प्रियास करता हूँ I try my level best, आप इसको, इतनी लाइन को आप डेली यूज में भी यूज कर सकते हैं, इसके अलाव आई देखते हैं, I try my level best to clear my doubts, मैं अपना भरसक प्रियास करता हूँ अपने सभी doubts को clear करने में, in the school, school में Itself, यहाँ पर हम देखते हैं दोस्तों, Itself लगाया है, Itself का मतलब है, यहाँ खुद, मतलब जिसी school में पढ़ता हूँ, अपने सारे doubts में पर clear करता हूँ Itself का मतलब वही है, जहाँ पर आप बोल देखा हैं, जिसके बारे मैं आप बोलने हूँ, आप हम Itself लगा देते हैं After that, उसके बाद I come to my home, उसके बाद मैं अपने घर आता हूँ I refresh myself, मैं अपने आपको refresh करता हूँ, ठक जाते हैं इस school में, पूरे दिन पढ़ाई की, आने में तो वहाँ से आने के बाद मैं मैं फी पूरी तरह से fresh होता हूँ And watch TV, और TV देखता हूँ, while taking delicious lunch और ये कब करता हूँ, मैं TV देखने के दोगान, मैं अपना lunch भी खाता हूँ In the afternoon, दुपैर में, ये मैं सब दुपैर में करता हूँ Then I have a fun time, मेरा एक मस्ती का भी time होता है, I have a fun time with my friends, मेरे friends के साथ में आगे देखते हैं, in the garden, garden में, मैं अपना सारा समय, अपने मस्ती वाला समय, अपने दोस्तों के साथ, garden में बिताता हूँ My day gets over, मेरा दिन पूरा समाप्त होता है, खत्म होता है, with a family dinner, एक family dinner के साथ में जब पूरा दिन खत्म हो जाता है, साम को हम साभी लोग बैठते हैं, पूरी family बैठते हैं, और हम साथ में सारे लोग मिलकर एक dinner करते हैं and an hour of study, और एक घंटा पढ़ा ही करता हूँ My grandmother tells me bedtime story, bedtime story का मतला है दोस्तों, जब हम bed पर होते हैं और दादी माह, और नानी हमें कहानिया सुनाती हैं, हमारे बजूर जब हमें कहानी सुनाते हैं और हम उस time bed में होते हैं, तब उसके लिए ही उस क्यागा है My grandmother tells me, मेरी grandmother मुझे कहानिया सुनाती हैं, बैड में, listening और मैं सुनता हूँ which I get into a deep sleep और इस तरह से मैं उन कहानियों को सुनते हुए गहरी बीद में चला जाता हूँ दोस्तों पिर उसके बाद में आप यहां पर thank you बोलेंगे Thank you बोलेंगे and आपका daily routine नीश हो जाता है Guys यह वीडियो आपको कैसे लेगी आज का topic आपको कैसे लगा वीडियो को जाना ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्साराइब करें अगर आप हमारे चैनल को नए है Thank you, thank you so much